यहाँ पे आप देख सकते हो जो मूर्तियाँ हैं उसमें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Colour कंप्लीट है। ये देखिए, इस तरफ भी देखिए, इस तरफ भी देखिए। और ये वाला मूर्ति देखो कितना खूबसूरत लग रहा है।
तो चलिए
देखिए
दस से बीस परसेंट ही Colour हुए हैं इसमें अभी। ये देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है।
तो ये वाला मूर्ति देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये मूर्ति देख के आप में से कई लोगों को आइडिया हो गया होगा, ऐसा लग रहा है दूर से देखने में जलता हुआ नजर आ रहा है।
ये जो क्या होगा
देखिए साहब कितना कमाल का लग रहा है।
ये
देखिए इसमें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Colour का काम बन रहा है वृंदावन के थीम पे।
ये कंप्लीट हो
बगल में है कृष्ण जी और इस तरफ है। तो ये जो मूर्ति जा रही है ये जा रही है महासमुंद के बस स्टैंड में।
माँ।
हेलो गाइस, नमस्कार, मैं प्रेम, आप सभी का फिर से स्वागत है एक और नए ब्लॉग वीडियो में। तो गाइस एक बार फिर से हाजिर हूं मैं माना के रायपुर में और आ चुका हूं त्रिमूर्ती कला केंद्र। और पिछले बार जब हमने यहां का ब्लॉग वीडियो बनाया था दुर्गा मूर्ति के लिए तो काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि भैया यहाँ का Colour होने के बाद एक बार मूर्तियाँ ज़रूर दिखाना, और दूसरा जो था प्राइस के लिए। तो फाइनली मैं आ चुका हूँ त्रिमूर्ती कला केंद्र और यहाँ पे जो मूर्तियाँ हैं ना Colour होने के बाद क्या कमाल की लग रही है वो थोड़ी ही देर में आप लोग देखने वाले हैं। तो चलिए आपको बिना कोई बोर करते हुए, बिना कोई आपका टाइम वेस्ट करते हुए सीधा ये जो ब्लॉग है स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं मूर्तियाँ। तो ये है त्रिमूर्ती कला केंद्र और एक तो ये हो गया वर्कशॉप और दूसरा जो है वो वाला है। और पिछले बार जब हम लोग आए थे तो ये वाला जो मूर्ति आप देख पा रहे हैं ना बाहर में, ये सारे के सारे पूरा कवर थे। तो इस बार जो है हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि ये सारी मूर्तियाँ आपको दिखाने का। और ये देखिए जो सबसे पहला मूर्ति है वो हम लोग देख रहे हैं और ये है खड़े हुए, और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और इस तरफ का ये जो सेकंड मूर्ति है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। और ये मूर्ति दिखाने के लिए ना मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है भाई।
तो ये हो गया पूरा बाहर के कुछ मूर्तियाँ। अब ले, ले चलते हैं आपको अंदर की ओर, जहाँ पे जो है मूर्तियाँ ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Colour कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलिए अंदर की तरफ लेके चलते हैं। और ये है पहला दरवाज़ा, इस तरफ इस तरफ से चलते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मूर्तियाँ हैं उसमें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Colour कंप्लीट है। ये देखिए, इस तरफ भी देखिए, इस तरफ भी देखिए। तो चलिए मैं आपको एक टूर अराउंड देता हूँ इसका। और ये वाला मूर्ति देखो कितना खूबसूरत लग रहा है, देखिए ओ भाई साहब बेहतरीन। और जो माता का चेहरा है वो देखो कितना ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। तो अभी जो है इसमें जो है फिफ्टी परसेंट ही काम हुआ है। अभी इसमें जो है बॉर्डर्स लगना बाकी है साड़ियों में, फिर स्टोन का काम होगा, फिर जो चेहरे में श्रृंगार होते हैं वो लगेंगे, उसके बाद देखने लायक रहेगा। देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये वाला भी देखिए, देखो कितना खूबसूरत है ये मूर्ति। और ये मोर देखो कितना बेहतरीन लग रहा है, साथ में ये सिर देखिए। और यहाँ पे माता का आप चेहरा देख सकते हैं, देखिए कितना कमाल का लग रहा है। और इस तरफ मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ओ भाई कितना कमाल का लग रहा है। तो ये जो माता है ऐसे वाइट ड्रेस में आएंगे कि इसमें और Colour लगेंगे? कपड़ा आएंगे, पूरा पूरा कपड़ा आएंगे इसमें, जिसमें इस तरीके से देखिए इसमें मिट्टी पे Colour हुआ है, बट इसमें पूरा कपड़ा आएंगे इस पे, देख सकते हो। ये देखिए। और ये जो मूर्तियाँ हम देख रहे हैं ना, ये लगभग आपके साढ़े छः से सात फीट के हाइट पे है। और इनकी जो प्राइस है वो लगभग पच्चीस से तीस हज़ार में। और यहाँ पे आप माता की देख सकते हो, जो है कह सकते हैं कि ये जो मूर्ति है ये विष्णु के स्वरूप में है, कुछ उन्हीं के स्टाइल में यहाँ पे आपको लेटे हुए नजर आएंगे। और ये देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। और नीचे की तरफ देखिए, यहाँ पे है, ये देखिए टाइगर। और ये वाला देखो आप, देखिए कितना बेहतरीन, ये देखो। और जो डिटेल वर्क है ना वो आप तो देख ही सकते हो। और यहाँ पे देखिए, और ये जो धनुष है उस पे भी देखिए आप, कितना कमाल का लग रहा है।
और इस तरफ जो माता है ना वो देखो, और इसमें कपड़े का काम होगा जिसके कारण यहाँ पे छूटा हुआ है देखिए, और कितना बेहतरीन लग रहा है। और ये वाला देखिए, और अभी इस पे चेहरे का काम हो रहा है, ये देखिए। और ये जो माता है वो पकड़ी हुई है बीना, ये देखिए। और इस तरफ भी देख सकते हो यहाँ पे काम चल रहा है। और इस तरफ भी देखिए, अभी जो है कंप्लीट कलर का काम हो रहा है, क्योंकि यहाँ से पाँच छः दिन में ही है इन सब मूर्तियों का डिलीवरी देना है। ये सब बुकिंग हो गया ना भैया, ये सब मूर्तियाँ बुक हो चुके हैं। तो अगर आपको भी मूर्तियों का ऑर्डर देना है ना तो सीज़न से पहले आपको ऑर्डर देना पड़ेगा, वो भी लगभग एक डेढ़ महीना पहले। तो ये तो हो गए छोटी मूर्तियाँ जहाँ पे आपको छः से आठ फीट के हाइट पे देखने को मिलेंगी। अब ले चलते हैं आपको बड़ी मूर्तियों की ओर, जहाँ पे आपको बड़ी मूर्तियाँ देखने को मिलेंगी। और इनके जो प्राइस है वो लगभग आपको पच्चीस से तीस हज़ार के अंदर में मिलेंगे। तो ये वाले जो वर्कशॉप है ना, यहाँ पे आपको बड़ी मूर्तियाँ देखने को मिलेंगी। देख सकते हो पूरा जो है बड़ी मूर्तियों का ये वर्कशॉप है। और चलिए एक एक करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ओ भाई साहब कितना खूबसूरत लग रहा है। और अभी तो हाफ ही कलर हुए हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट ही कलर हुए हैं। फिफ्टी परसेंट भी कहना कम होगा, दस से बीस परसेंट ही कलर हुए हैं इसमें अभी। ये देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। और नीचे की तरफ देख सकते हो नन्हे नन्हे जो है शेर के बच्चे हैं, और इधर जो है नाग, क्योंकि यहाँ पे बाबा भोले हैं और यहाँ पे है माँ दुर्गा। ये देखिए क्या बेहतरीन लग रहा है। और इस तरफ आपको दिखाते हैं, ये देखो तो ये वाला मूर्ति देखो कितना बेहतरीन लग रहा है। ओ भाई एक नंबर। तो अभी जो है Colour बस स्टार्ट ही हुए हैं, देख सकते हो फर्स्ट कोटिंग हुआ है, उसके ऊपर Colour चढ़ना स्टार्ट हुआ है। और देखो कितना बेहतरीन लग रहा है। और इस तरफ आपको ले चलते हैं। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड जो नॉइजेस है ना उसको इग्नोर करना, क्योंकि यहाँ पे कंप्रेसर चल रहे हैं Colour के लिए। और ये देखो, ओ भाई लाजवाब। और इसके जो बैकग्राउंड है वो देखो कितना बेहतरीन लग रहा है। थोड़ा सा मैं आपको पीछे आके दिखाता हूँ, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, एक नंबर भाई। और ये भी देखिए क्या बेहतरीन लग रहा है। ये है माँ अम्बे, देखिए। और ये वाला मूर्ति देखिए आप, कितना खूबसूरत लग रहा है। और अभी तो साड़ी में जो काम है, बॉर्डर का काम बाकी है, फिर चेहरे का काम बाकी है, मुकुट का काम बाकी है, एंड में श्रृंगार भी लगेंगे, स्टोन का काम होगा, उसके बाद मूर्तियां देखने लायक रहेगी। देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। तो ये वाला मूर्ति देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये मूर्ति देख के आप में से कई लोगों को आइडिया हो गया होगा कि ये जो मूर्ति बन रहा है ये छत्तीसगढ़ी के थीम पे बन रहा है, छत्तीसगढ़ के थीम पे बन रहा है। और यहाँ पे एक साथ आपको शेर और गाय देखने को मिलेगा। और बगल में है बाबा भोले, ये देखिए यहाँ पे बाबा भोले हैं। और यहाँ पे देखिए नाग कितना बढ़िया लग रहा है। और ये देखिए कंप्लीट ये मूर्ति। तो अभी जो है इसमें फिफ्टी परसेंट ही काम हुए हैं। और देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। इसमें अभी जो है साड़ी में बॉर्डर्स लगेंगे, फिर श्रृंगार होगा, मुकुट पे काम होगा। और देखिए क्या बेहतरीन लग रहा है। और इस तरफ मैं आपको मूर्तियाँ दिखाता हूँ, इसमें अभी Colour चल रहे हैं, देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। खास करके ये देखिए बाबा भोले। और इस तरफ आप देखिए माँ दुर्गा, कितना बेहतरीन। और ये देखो स्कल, ये जो खोपड़ी है ऐसा लग रहा है दूर से देखने में जलता हुआ नजर आ रहा है, देखिए। और नीचे में यहाँ पे नंदी जी है, नंदी जी भी काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, देखिए। और ये कंप्लीट मूर्ति आप देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये वाला देखिए भाई साहब कितना कमाल का लग रहा है। देखिए इसमें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Colour का काम कंप्लीट हो चुका है। जो फिनिशिंग का काम है, जो ग्लॉसी पेंट होता है ना लास्ट में, वो उसका भी काम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट है, देखिए। और ये देखिए मूर्ति कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और इस तरफ भी आप देखिए, ये देखो कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और ख़ास करके ये शेर का देखिए, एक नंबर। और ये वाला मैंने आपको दिखाया था पिछले बार, ये बन रहा है वृंदावन के थीम पे। बगल में है कृष्ण जी और इस तरफ है माँ दुर्गा, देखिए। और नीचे में आपको भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ पे बत्तख है, मोर है, इस तरफ हिरण है, देखिए। और ये जो मूर्ति है ना, कितने बड़े साइज़ में मैं आपको दिखाता हूँ। इसके साथ ये सारी मूर्ति जाने वाली है, देखिए ये भी जाने वाली है। और इस तरफ देख सकते हो ये मूर्ति भी जाने वाली है साथ में, काफ़ी बेहतरीन। और साथ में ये वाली मूर्ति भी जाने वाली है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। देखो ये मूर्ति जाने वाली है साथ में, जो हमने वृंदावन थीम वाला मूर्ति देखे ना, वो जाने वाली है, साथ में ये भी जाने वाली है। तो ये जो मूर्ति जा रही है, ये जा रही है महासमुंद के बस स्टैंड में, ये माता का मूर्ति बैठाई जाएगी। और इसकी जो प्राइस है वो लमसम एक से सवा लाख के आसपास पड़ने वाला है। और यहाँ पे आप देखिए, ओ भाई साहब क्या बेहतरीन लग रहा है। और इस तरफ भी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए। और ये वाला भी देखिए।